अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम आपको में रहते हैं क्योंकि सऊदी के हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से अभी अभी एक नई अपडेट दी गई है, जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरबिया में रहते हो, आपने दो वैक्सीन लिया है, तो अभी आपका क्या जो स्टेटस है उसको बदल दिया जाएगा या नहीं बदला जाएगा, क्योंकि इसको लेकर सऊदी के हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से अभी अभी एक अच्छी अपडेट दी गई है, जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। इसके साथ और भी सऊदी के हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से कुछ अपडेट है, ये सारी अपडेट इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले हम आपको बता दें कि सऊदी के हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से अभी अभी कोरोना वायरस की रिपोर्ट भी दी गई है, जिसके तहत कहा गया है कि सऊदी अरब के अंदर टोटल रिकवरी केस पाँच लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ इकतीस हो चुके हैं। टोटल आज भी चार हज़ार पाँच सौ पैंतीस लोगों को रिकवरी किया गया है। टोटल सऊदी अरब के अंदर कोरोना वायरस के केस छः लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ आठ हो चुके हैं। आज भी कोरोना वायरस के केस पाँच हज़ार आठ सौ तिहत्तर पाए गए, मतलब अभी भी काफ़ी तेज़ी से कोरोना वायरस के केस में वृद्धि देखी गई है। इसके साथ सीरियस केस चार सौ चौवन है। आठ हज़ार नौ सौ दस लोगों को अभी तक डेथ घोषित किया गया है। आज भी दो लोगों को डेथ घोषित किया गया है। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि अगर आपने दो वैक्सीन लिया है सऊदी अरब में तो क्या आपकी स्थिति बदली जाएगी या नहीं बदली जाएगी, क्योंकि आज सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से चेतावनी दिया गया है कि अगर आपकी वैक्सीन आठ महीने पूरी होने वाली है फरवरी के पहले, तो यहाँ पर जो आपका जो कोरोना वायरस का टीकाकरण है उसकी स्थिति बदल दी जाएगी। मतलब ये मान के चलिए कि अगर आपने दो वैक्सीन लिया है और अभी आठ महीने पूरे होने वाले हैं तो ऐसे में आपके लिए एक बुरी अपडेट है। आपको अभी बूस्टर खुराक लेना बेहद ज़रूरी है और अगर आपके आठ महीने पूरे नहीं होते हैं, कम होते हैं, तो ऐसे में जो स्थिति है वो नहीं बदली जाएगी। तो यह एक बहुत ही अच्छी अपडेट है सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जो अभी अभी अपडेट दी गई है। बाकी जैसे नई अपडेट आती है हम आपको जल्द अपडेट करेंगे।